अस्थमा ब्राउंकियल अस्थमा और अस्थमा के फैमिली में होने वाली जितनी भी विमारिया है जो एलर्जी से ज़्यादा शुरू होती है ये सब को ठीक करने की पाकत दाल चीनी में पेशा आपकी तक्लिफ में अगर रुक रुक के पेशाब आती है उनको चुना मत दे रुक रुक के जिनको पेशाब आती है व्रिबलिक जिसको उनको चुना नहींगे लाखी किसी को भी दे अभी चूना और मैथी दो आउशदी की माहिती मैंने आपको दीशी समझ में आई अभी तीसरी एक माहिती और देखी जैसे चूना है मैथी है ऐसे ही अपने स्वेंपाग घर में बहुत अच्छी ऑशन उसका नाम है दाल चीनी बहुत ही अपने यह दाल चीनी इतनी अच्छी ऑशन है कि आप इसके वारे में भी हरान हो जाएंगे सुनके दाल चीनी का पाउडर और मद दोनों मिलाकर अगर कोई भी ले सुबह एक चम्मश दाल चीनी का पाउडर और एक चम्मश मद दोनों मिलाकर अगर कोई भी खाए त अस्थमा और अस्थमा के फैमिली में होने वाली जितनी भी विमारिया है जो एलर्जी से ज़्यादा शुरू होती है यह सब को ठीक करने की ताकत दालचीनी में कि सम भरता है सास भरती है दस कदम भी चल नहीं सकते चले तो बैठना परता है इन सब की आउशनी दालचीनी ो और जयन गरम का पालन करते हैं तो मद नहीं खासबते तो बोर में मिला करें चुदि डालचीनी उतना ही दोनों को गरमपानी में ऐँ नहीं सब्सक्राइब की यह गंधीर से गंधीर रोग में आपको बहुत तो तो ब्हुत बखार आया उसमें दालचीनी काम आती है। सर्दी जो काम होता है उसमें दालचीनी काम आती है। वाइरल फीवर है उसमें दालचीनी काम आती है। शरीर को मोटापा भहत हो गया है। वजन कम करना है उसमें दालचीनी काम आती है। शरीर को कभी भूखी में लगती है। उसमें दालचीनी काम एक सम्भारीक शरीर है जिन बच्चों का उनको भी डाल्चीनी कामाते हैं यह एक दाल्चीनी तेई सुरूगों को ठीक कर देते हैं बहुत अध्यूत है तो रसोई में जुरूर रखें इस नाचीनी कभी भी आप इसको उप्योग करेंगे धोखाने में डिजाइब करें लेकिन अलग से आप इसको उप्योग करें तो वह बहुत ही अच्छी आऊ सकते हैं आज हूंर एंला और प्रमार लेकर दाचीनी रओडर एक चमभ मत है। अगर मेथी खा रहे तो इसकी जरुदत नहीं ये खा रहे तो मेथी की जरुदत नहीं एक बार में एक और शबी खाईए जी बच्चों को मात्रा कम करिए आधा चमच काफी होता बच्चों को बड़े लोगों को एक चमच इलेर्जी के लिए बैस्ट मेडिसिन है दाल शी किसी वी तरह के शरीद नियमित दालची ने खाई यह मदब मिला के मद नहीं खा सकते तो गोड़न मिला के तीन से चार महिनें ने सब अनरजी ठीक कर देते सुवे के बाद? सुबे के लिए, खाले के लिए, एसी इडिटी के लिए खाल या दाल से हूँ हूँ दोह करतो दोह करतों